अगर कोई कहता है कि उसे मौत से डर नहीं लगता तो वो या तो झूठ बोल रहा है या वह गोरखा है। यह कहना था Indian Army में फील्ड मार्शल रहे सैम मानेकशॉ का गोरखा सैनिकों की बहादुरी पर। गोरखा समुदाय नेपाल के मूल निवासी हैं। हर साल Indian Army में 1200 से 1500 गोरखा सैनिकों की भर्ती होती है। नेपाल के भुटबल में बीते 25 अगस्त से 7 सितंबर तक अग्निवीरों के लिए भर्ती रैली आयोजित होनी थी, जिसके लिए भारत ने नेपाल के विदेश मंत्रालय को पत्र भेजकर अनुमति मांगी थी, लेकिन नेपाल सरकार ने समय रहते जवाब नहीं दिया और भर्ती की रैली आयोजित नहीं हो पाई। जवाब नहीं देने के पीछे सबसे बड़ा कारण हाल ही में भारत सरकार द्वारा लाई गई अग्निपथ योजना को बताया जा रहा है। नेपाल सरकार को इस बात की चिंता है कि चार साल के बाद इन सैनिकों में से 75 प्रतिशत सैनिकों को घर भेज दिया जाएगा तो उसके बाद ये लोग क्या करेंगे? कौन होते हैं ये गोरखा सैनिक? किस एग्रीमेंट के तहत भारतीय सेना में शामिल होते हैं? भारत सरकार इन गोरखा सैनिकों पर सालाना कितना खर्च करती है और भारत और नेपाल के अलावा गोरखा सैनिक यूरोप के किस देश में अपनी सेवा देते हैं, सब आपको बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप Janta Junction देख रहे हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 14 जून को चार साल के लिए सेना में भर्ती के लिए अग्निपथ योजना की घोषणा की थी, जिसके बाद बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान समेत कई राज्यों के युवाओं ने इस योजना पर नाराजगी जाहिर करते हुए जमकर उत्पात मचाया था और केंद्र सरकार से इस योजना को वापस लेने का दबाव बनाया था। चार साल के लिए सेना में भर्ती के लिए लाई गई केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना को लेकर अब हमारे पड़ोसी देश नेपाल में भी विवाद शुरू हो गया है। जैसी चिंता भारत के युवाओं में थी, ठीक वैसी ही चिंता नेपाल में भी जताई जा रही है। विरोध करने वालों का कहना है कि चार साल बाद ये युवा करेंगे तो क्या करेंगे। आप सोचेंगे कि Indian Army में नेपाली युवाओं की भर्ती क्यों की जाती है, तो आपको बता दें कि आज़ादी के बाद भारत, नेपाल और इंग्लैंड में हुए एक समझौते के तहत नेपाली गोरखाओं को भारत और ब्रिटेन की सेना में भर्ती की जाती है। नेपाली युवाओं की भर्ती के लिए सेना भर्ती रैली कराने वाली थी, लेकिन नेपाल सरकार की ओर से जवाब नहीं आने पर इस साल की भर्ती रैली रद्द कर दी गई है। इस साल की भर्ती रैली पर नेपाल सरकार द्वारा जवाब नहीं दिए जाने पर नेपाली सेना के रिटायर्ड मेजर जनरल विनोद से जब सवाल पूछा गया कि आप अग्निपथ पर नेपाल सरकार की रोक को कैसे देखते हैं, तो उन्होंने साफ-साफ लहजे लहजे में वहां के नेता को फटकारते हुए कहा कि नेपाल के नेता सत्ता के लिए युवाओं के भविष्य से खेल रहे हैं। नेपाल की राजनीतिक पार्टियां वोट बैंक के नजरिए से अपने फायदे और नुकसान की कसौटी पर फैसले ले रही है। मुझे अग्निपथ योजना में कोई खराबी नहीं दिखाई देता। नेपाल के नेताओं को यह समझना होगा कि भारतीय फौज से नेपाली यानी गोरखा सैनिकों को जितनी पेंशन मिलती है उतना नेपाल का रक्षा बजट भी नहीं है। अगर भारत सरकार हमसे अच्छे से पेश आ रही है तो हमें भी उनका सम्मान करना चाहिए। रिटायर्ड मेजर जनरल की बात तो सही ही है। भारत सरकार अभी नेपाली गोरखा सैनिकों को सैलरी और पेंशन के रूप में सालाना बासठ करोड़ डॉलर खर्च करती है, दूसरी तरफ नेपाल का रक्षा बजट ही महज 43 करोड़ डॉलर है। गोरखा सैनिकों की गिनती दुनिया के सबसे खतरनाक, सबसे प्रशिक्षित, सबसे तेज सैनिकों में होती है। गोरखा नाम नेपाल के पहाड़ी शहर गोरखा से आया है। इसी शहर से नेपाली साम्राज्य का विस्तार होना शुरू हुआ था। इस समुदाय को नेपाल का मूल निवासी कहा जाता है। आठवीं सदी में संत शिरोमणि महान योद्धा श्री गुरु गोरखनाथ ने इन्हें गोरखा नाम दिया था। इंडियन आर्मी में गोरखा सैनिकों के सात रेजिमेंट और तैंतालीस बटालियन है। वर्तमान में भारतीय सैनिक में गोरखा सैनिकों की संख्या लगभग चालीस हजार के आसपास है। हर साल लगभग 1200 से 1500 गोरखा सैनिक भारतीय सेना में शामिल होते हैं। गोरखा सैनिकों को जिंदा फौलाद कहा जाता है। इसका मुख्य वजह यह है कि जिस प्रकार से इनकी ट्रेनिंग होती है वैसी खतरनाक ट्रेनिंग दुनिया में कहीं भी नहीं होती। ट्रेनिंग के दौरान गोरखा सैनिकों को अपने सर पर 25 किलो बालू रखकर लगभग साढ़े चार किलोमीटर की दौड़ सिर्फ 40 मिनट में पूरी करनी होती है। इन्हें हर तरह के खतरे से निपटने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। ये सैनिक जंगलों और पहाड़ों में होने वाली लड़ाई के लिए विशेष रूप से जाने जाते हैं। भारतीय सेना में उन्हें पूरा सम्मान दिया जाता है। भारत से ताल्लुक रखने वाले जवान को भारत सरकार जितनी सैलरी देती है, ठीक उतनी ही सैलरी गोरखा सैनिकों को भी दी जाती है। रिटायरमेंट के बाद इन्हें पेंशन भी दिया जाता है। उनसे किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है। यह हाल ब्रिटेन में नहीं है। ब्रिटेन के सेना को जितनी पेंशन और सैलरी वहां की सरकार देती है, उससे कम पेंशन गोरखा सैनिकों को वहां दिया जाता है, जबकि भारत में सबके साथ समान व्यवहार किया जाता है। भारत में भी अब यह विवाद थमता हुआ नजर आ रहा है। बड़ी संख्या में भारतीय युवा ने इस बार होने वाली रैली के लिए आवेदन डाला है। उम्मीद करते हैं कि भारत और नेपाल सरकार जल्द ही इस समस्या का हल निकालेगी। बाकी आपको हमारे देश की सेवा कर रहे नेपाल से ताल्लुक रखने वाले गोरखा सैनिकों के बारे में जानकर कैसा लगा, हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी हैं विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।